आधुनिक भारत के निर्माता jawaharlal Nehru का जन्म 14 नवंबर अठारह सौ नवासी को ब्रिटिश भारत के Allahabad में हुआ था। वह भारतीय स्वतंत्रता संग्राम से गहराई से जुड़े परिवार से थे और उनका प्रारंभिक जीवन उस समय के राजनीतिक और बौद्धिक परिवेश से प्रभावित था। Nehru का जन्म एक प्रतिष्ठित Kashmiri Brahmin परिवार में हुआ था। उनके पिता Motilal Nehru एक प्रमुख वकील और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में एक प्रमुख व्यक्ति थे, जबकि उनकी मां Swarup Rani Nehru एक सुशिक्षित और समृद्ध परिवार से थीं। Nehru की विशेषाधिकार प्राप्त परवरिश ने उन्हें भारत और विदेश दोनों में सर्वोत्तम शिक्षा तक पहुंच प्रदान की। Nehru की प्रारंभिक शिक्षा घर पर ही हुई, जहां उन्हें निजी शिक्षकों ने पढ़ाया। उनकी शैक्षणिक कुशलता आरंभ में ही स्पष्ट हो गई और जल्द ही उनमें विज्ञान, साहित्य और इतिहास में गहरी रुचि विकसित हो गई। 1905 में 16 साल की उम्र में Nehru ने इंग्लैंड के प्रतिष्ठित Harrow स्कूल में उच्च शिक्षा प्राप्त करने के लिए भारत छोड़ दिया। विदेशी भूमि में रहने के अनुभव और विविध सांस्कृतिक प्रभावों के संपर्क ने उनके विश्वदृष्टिकोण पर स्थायी प्रभाव छोड़ा। Harrow में अपनी पढ़ाई पूरी करने के बाद Nehru Trinity College, Cambridge चले गए, जहां उन्होंने खुद को उस समय की बौद्धिक और राजनीतिक धाराओं में डुबो दिया। Cambridge में उनके समय ने उन्हें समाजवादी विचारों से अवगत कराया और वे ब्रिटिश औपनिवेशिक शासन के तहत भारत के सामने आने वाली राजनीतिक और सामाजिक चुनौतियों के बारे में तेजी से जागरूक हो गए। Nehru की बौद्धिक जिज्ञासा और न्याय के प्रति जुनून फैबियन सोसाइटी, एक समाजवादी समूह जो सामाजिक सुधारों की वकालत करता था, के साथ उनकी भागीदारी में स्पष्ट था। 1912 में भारत लौटकर Nehru राष्ट्रवादी आंदोलन में कूद पड़े। भारतीय स्वतंत्रता के प्रति उनकी प्रतिबद्धता गहरी हो गई और वह ब्रिटिश शासन के खिलाफ कांग्रेस के नेतृत्व वाले आंदोलनों में सक्रिय भागीदार बन गए। प्रथम विश्व युद्ध के दौरान कई अन्य राष्ट्रवादियों की तरह Nehru ने ब्रिटिश युद्ध प्रयासों का समर्थन करने के बदले में भारत के स्वशासन के लिए दबाव डालने का अवसर देखा। हालांकि युद्ध के बाद की अवधि निराशा लेकर आई क्योंकि ब्रिटिश सरकार अधिक स्वशासन के अपने वादों को पूरा करने में विफल रही। 1920 में महात्मा गांधी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के नेता के रूप में उभरे और Nehru उनके प्रबल अनुयायियों में से एक बन गए।
दोनों नेताओं ने एक स्वतंत्र और स्वतंत्र भारत का दृष्टिकोण साझा किया और गांधी जी के साथ Nehru का जुड़ाव उनके राजनीतिक करियर में एक महत्वपूर्ण मोड़ था। Nehru ने 1920 में गांधी जी द्वारा शुरू किए गए असहयोग आंदोलन में सक्रिय रूप से भाग लिया, जिसका उद्देश्य ब्रिटिश संस्थानों का बहिष्कार करना और भारतीय आत्मनिर्भरता को बढ़ावा देना था। जैसे जैसे Nehru का राजनीतिक कद बढ़ता गया, उन्होंने उन्नीस सौ उनतीस में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के लाहौर सत्र में पूर्ण स्वराज, पूर्ण स्वतंत्रता प्रस्ताव के निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। प्रस्ताव में घोषणा की गई कि 26 जनवरी 1930 को स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया जाएगा और इसने सविनय अवज्ञा आंदोलन की नींव रखी। इस आंदोलन में Nehru और अन्य नेताओं ने कुख्यात नमक कर सहित अन्यायपूर्ण ब्रिटिश कानूनों के खिलाफ विरोध प्रदर्शन का नेतृत्व किया। समाजवाद के प्रति Nehru की प्रतिबद्धता और एक धर्मनिरपेक्ष और लोकतांत्रिक भारत के बारे में उनका दृष्टिकोण उन्नीस सौ उनतीस में कांग्रेस के लाहौर सत्र के अध्यक्ष के रूप में उनकी भूमिका में परिलक्षित हुआ। इस सत्र के दौरान स्वतंत्रता के लिए भारत के संघर्ष का प्रतीक तिरंगा झंडा फहराया गया था। समाजवादी आदर्शों का प्रभाव Nehru की पुस्तक द डिस्कवरी ऑफ इंडिया में भी स्पष्ट था, जहां उन्होंने देश के समृद्ध इतिहास, संस्कृति और विविधता का पता लगाया था। 1940 के दशक की शुरुआत में भारत के राजनीतिक परिदृश्य में महत्वपूर्ण बदलाव आए। गांधी जी के नेतृत्व में 1942 के भारत छोड़ो आंदोलन में अंग्रेजों को भारत से तुरंत वापस बुलाने का आह्वान किया गया। आंदोलन में भाग लेने के कारण Nehru को अन्य कांग्रेस नेताओं के साथ गिरफ्तार कर जेल में डाल दिया गया। जेल में बिताए वर्षों ने उन्हें आत्मनिरीक्षण के लिए समय दिया और स्वतंत्रता के बाद के भारत के लिए अपने दृष्टिकोण को परिष्कृत करने का अवसर प्रदान किया। जैसे जैसे स्वतंत्रता के लिए संघर्ष ने गति पकड़ी, संयुक्त मोर्चे की आवश्यकता स्पष्ट हो गई। हालांकि एक अलग मुस्लिम राज्य की मांग के कारण उन्नीस सौ सैंतालीस में पाकिस्तान का निर्माण हुआ, जिसके परिणामस्वरूप भारत का विभाजन हुआ। विभाजन एक दर्दनाक घटना थी जिसने Nehru पर एक अमिट छाप छोड़ी, जिन्होंने हमेशा एक एकजुट और धर्मनिरपेक्ष भारत की कल्पना की थी।
सांप्रदायिक तनाव और आबादी के बड़े पैमाने पर प्रवासन से उत्पन्न चुनौतियों के बावजूद Nehru ने 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को स्वतंत्र भारत के पहले प्रधानमंत्री के रूप में पद ग्रहण किया। प्रधानमंत्री के रूप में Nehru का कार्यकाल लोकतंत्र, धर्मनिरपेक्षता और सामाजिक न्याय के प्रति उनकी अटूट प्रतिबद्धता से चिह्नित था। उन्होंने भारतीय संविधान का मसौदा तैयार करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, जो देश के शासन की आधारशिला बन गया। उनके नेतृत्व में आर्थिक विकास, औद्योगिकरण और गरीबी उन्मूलन पर ध्यान केंद्रित करते हुए पंचवर्षीय योजनाएं शुरू की गईं। Nehru की विदेश नीति की विशेषता गुटनिरपेक्षता के प्रति प्रतिबद्धता थी, एक ऐसा रुख जो शीत युद्ध के दौरान पश्चिमी और पूर्वी दोनों गुटों से भारत की स्वतंत्रता को बनाए रखने की मांग करता था। उन्होंने ए बजाया गुटनिरपेक्ष आंदोलन की स्थापना में महत्वपूर्ण भूमिका, अंतर्राष्ट्रीय मामलों में तटस्थ रुख की वकालत करने वाले देशों का गठबंधन। jawaharlal Nehru का नेतृत्व चुनौतियों से रहित नहीं था। उन्नीस सौ बासठ के भारत-चीन युद्ध और 1965 के भारत-पाकिस्तान युद्ध ने महत्वपूर्ण भूराजनीतिक चुनौतियां पेश कीं, जिन्होंने Nehru के कूटनीतिक कौशल और भारत की सैन्य क्षमताओं का परीक्षण किया। इन असफलताओं के बावजूद लोकतांत्रिक मूल्यों और धर्मनिरपेक्षता के प्रति Nehru की प्रतिबद्धता दृढ़ रही। jawaharlal Nehru की राजनीतिक यात्रा 27 मई 1964 को उनकी मृत्यु के साथ समाप्त हो गई। हालांकि उनकी विरासत आधुनिक भारत के रूप में बनी हुई है, एक लोकतांत्रिक, धर्मनिरपेक्ष और विविध राष्ट्र जो स्वतंत्रता संग्राम की भट्टी से उभरा। देश के राजनीतिक, सामाजिक और आर्थिक विकास में Nehru के योगदान ने एक अमिट छाप छोड़ी है, जिससे वे भारतीय इतिहास में एक श्रद्धेय व्यक्ति बन गए हैं।